नमस्कार and I welcome you to your YouTube channel. आज के इस शॉर्ट लेक्चर में देख लेते हैं, कुछ लोग ट्रांजैक्शंस कर रहे होते हैं तो उनको ये मैसेज आता है, ये एक एरर नहीं होता। देखो ये मैसेज आता है कि अगर आप कुछ ट्रांजैक्शन कर रहे होते हो तो आपको ये पॉपअप मैसेज आ जाता है,
मगर क्यों?
the data is locked by user. जो भी यूज़र उस ट्रांजैक्शन को उस टाइम पे कर रहा होगा तो उस यूज़र का नेम आएगा जिसको आप उस टाइम पे कर रहे होते हो।
अरे कहना क्या चाहते हो?
देखो मैं प्रैक्टिकली आपको बताता हूँ क्या होता है। अपने SAP Server पे चलते हैं। देखो मैं जो है एक टी कोड यूज कर रहा हूँ O B Y six, right. और मैं क्या करता हूँ, एक दूसरा सेशन ओपन कर लेता हूँ एंड उसके अंदर भी सेम टी कोड यूज करता हूँ ओ बी वाई सिक्स। तो मेरे को ये सिस्टम ये मैसेज थ्रो करके देगा, the data is locked by user Manoj zero two and can be displayed only, do you want to display the lock data. तो इस केस में देखो ये आता किस लिए है, सेम टाइम पे अगर कोई अनदर पर्सन सेम ट्रांजैक्शन अगर कर रहा होगा तो आपको ये एरर देखने को मिलता है। तो आपको करना क्या है, देखो पहले तो मैंने आपके लिए ग्रुप बनाया हुआ है व्हाट्सएप ग्रुप, तो उसके अंदर पहले तो आप लोग, जैसे कि आपको ये यूज़र मनोज जीरो टू दिख रहा है, तो पहले तो उनको आप मैसेज कर सकते हो कि, अ, Manoj zero two, uh, the data is locked in this transaction code, please you come out from that. तो आप उनको रिक्वेस्ट कर सकते हो और उनको दो या तीन मिनट का, दो तीन चार पाँच मिनट का टाइम दे सकते हो, राइट। Then
ठीक है, समझ गया।
after that what you will do, ये देखो उसके बाद आप क्या करोगे, राइट। दो चार पाँच मिनट के बाद आपको क्या करना है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, तो आपको ये कॉपी करना है, जो यूज़र होगा उसे कॉपी करना है, जिसने भी डेटा को लॉक कर रखा होगा उसको कॉपी करना है, यूज कंट्रोल सी, देन आपको ये आइकॉन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करना है, create session, right, and use T code S M twelve,
ठीक है।
राइट। देखो यहाँ पर जब आपको ये सेलेक्ट लॉक एंट्रीज की विंडो ओपन होगी तो इसमें यूज़र नेम आपका आएगा, तो ये मिस्टेक नहीं करनी है। कुछ लोग क्या करते हैं, इस यूज़र नेम को चेंज नहीं करते हैं, देन लिस्ट को ओपन कर देते हैं, देन उनको यहाँ पर कुछ नहीं दिखता, एम्प्टी दिखता है। ये तो मैंने, मैं ही क्या कहते हैं लॉक्ड हूँ इसके अंदर, तो इस केस में मुझे दिख रहा है क्योंकि लॉक्ड यूज़र भी मनोज जीरो टू है एंड अनलॉक भी मैं ही कर रहा हूँ, एंड सो मेरे को तो ये शो कर रहा है, लेकिन आपको इस केस में जो लॉक्ड यूज़र है उसकी यूज़र आईडी देनी है। देखो मेरे केस में तो लॉक्ड यूज़र भी मनोज जीरो टू ही है, मनोज जीरो टू, राइट, क्योंकि मैं खुद ही लॉक करके बैठा हुआ हूँ, राइट। तो ये एरर नहीं होता, ना तो प्रॉब्लम है सर्वर में, ना ये एरर है। एज एस ए पी कंसल्टेंट ये आपको आना चाहिए कि इसको कैसे रिजॉल्व करना है। इवन इन रियल टाइम जब आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में वर्क करोगे and at the same time आपका दूसरा कोई कलीग अगर यूज़ कर रहा होगा सेम ट्रांजैक्शन, तो भी आपको ये, अ, शो करेगा, तो ये आपको रिजॉल्व करना आना चाहिए,
बात तो सही है। <laughs>
राइट। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि यूज़र नेम उसका होना चाहिए जो इसको लॉक करके बैठे हैं, राइट।
राइट। तो देखो मैंने यहाँ पे एकदम मेंशन भी किया है, give user name who is responsible to lock the data, not your user name. तो यहाँ पर आपको अपना यूजर नेम नहीं देना है, उस यूजर, उस यूजर नेम को देना है जो कि रिस्पॉन्सिबल है डेटा को लॉक करने में, राइट। तो ये, ये मिस्टेक कुछ लोग कर देते हैं, इसलिए उनको यहाँ पर ये एंट्रीज नहीं दिखती जिनको वो डिलीट कर सकें, तो ये एरर वो रिजॉल्व नहीं कर पाते हैं।
ओके।
तो इस मेक श्योर कि ये यूज़र नेम वो होना चाहिए जो रिस्पॉन्सिबल है डेटा को लॉक करने के लिए, राइट। तो मेरे केस में तो मनोज जीरो टू ही है। Then click on the list, right, then select all, this is select all, जितनी भी एंट्रीज होंगी वो सेलेक्ट हो जाएँगी, and then delete and enter, right. Select all and delete, select all and delete, right. Then delete lock entry, yes, yes, okay, right. ये देखो अब ये एंट्रीज डिलीट हो चुकी हैं। अब आप T code O B Y six use कर सकते हो।
ये देखो, तो अब मैं ये टी कोड यूज कर सकता हूँ, ये ट्रांजैक्शन मैं यूज कर सकता हूँ, राइट। सो ऐसे करके आपको ये रिजॉल्व करना है और ये आपको आना चाहिए as a SAP consultant, right. So ये था आपका शॉर्ट ट्यूटोरियल। जब भी आपको ये आता है the data is locked by user ABC, right. And अगर आपको SAP Server पर प्रैक्टिस करना है, एज प्रॉमिस मैंने आप लोगों के लिए फोर फिफ्टी मेंबर्स मैंने सर्वर परचेज कर लिया है। SAP dedicated server for all modules, सारे फंक्शनल मॉड्यूल्स आप उसके अंदर यूज़ कर सकते हो। आप चाहो तो एक से ज़्यादा मॉड्यूल भी यूज़ कर सकते हो। 24 आवर्स के लिए फ्री डेमो है, राइट। 24/7 सर्वर वर्किंग है एंड सपोर्ट फॉर एमएम मैं फुल सपोर्ट आपको प्रोवाइड कराऊंगा। एंड फॉर अगर एबैप की साइड से अगर कुछ एरर आता है तो मैं उसको क्विकली रिजोल्व करा के दूंगा, राइट। तो आप 24 आवर्स का फ्री डेमो ले सकते हो। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इस पे आके मेरे को डीएम करो एंड आप वन डे का फ्री एक्सेस ले सकते हो। उसके बाद अगर आपको हमारा सर्वर अच्छा लगता है, राइट, तो बहुत ही रीजनेबल प्राइसेस पे आपके लिए प्लान्स रखे गए हैं। आपको अगर ऑनलाइन सर्वर भी लेने जाओगे तो 500 पर मंथ पड़ता है, ये तो डेडिकेटेड है, वो हमारे, हमने आपके लिए 400 पर मंथ पे रखा है, राइट। तो 400 पर मंथ का प्लान है, इसको मैं कहता हूँ कंसिस्टेंसी प्लान।
मस्त प्लान है।
बेस्ट रहता है कि अगर आप 3 मंथ के लिए ले लेते हो तो आपकी कंसिस्टेंसी मेंटेन रहती है। फोर, पर मंथ के प्लान में क्या होता है कि आपका प्लान एक्सपायर कर जाता है, देन आप 2 या 3 दिन तक, अ, नहीं प्रैक्टिस करते हो, दोबारा फिर देन सर्वर की वैलिडिटी लेते हो, देन आप यूज़ करते हो। सो, सबसे बेस्ट वे होता है कि आप ये कंसिस्टेंसी प्लान लो 3 मंथ का एटलीस्ट, क्योंकि आप अगर अभी प्रैक्टिस कर रहे हो तो आपको 3 से 4 मंथ तो एटलीस्ट देने ही होंगे एसएपी में एक अच्छा कॉन्फिडेंस गेन करने के लिए, राइट। तो आप फ्री डेमो ले सकते हो, आप मेरे को डीएम करो उस व्हाट्सएप नंबर पे। एंड नोट्स आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएंगे। कुछ लोग कहते हैं कि नोट्स कहाँ से डाउनलोड करें, तो सारे नोट्स फ्रॉम लेक्चर 1 आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएंगे। एंड टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, नीचे जाके देखो, राइट। एंड बहुत सारे serious aspirants, more than thirty serious aspirants वहाँ पर ऑलरेडी ज्वाइन है, आप भी जाके ज्वाइन करो। एंड वहाँ पर स्टूडेंट धर्मा आप सेंड करते हो, right. So thank you last तक बने रहने के लिए। अगर आपको मेरे एफर्ट्स पसंद आ रहे हैं तो लाइक की करा कीजिए लेक्चर्स को, एंड कमेंट सेक्शन में मेरे को बताओ अगर आपको कुछ किसी टॉपिक पे वीडियो बनवानी है या फिर कोई फीडबैक देना है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। एंड अपने एनिमीज़ के साथ में सेंड करो इसको। एनिमीज़ क्यों, फ्रेंड्स के साथ तो आपने सेंड कर ही दिया होगा। एंड अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो एंड बेल आइकॉन को प्रेस करो, जिससे आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके जब भी मैं आपको, जब भी मैं लेक्चर अपलोड करूँ।
नहीं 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 सोचिए मत, सब्सक्राइब कीजिए।